Hindustan ambassador. बहुत सारे पॉलिटिशियंस ने ambassador को यूज करा है और आज भी यूज कर रहे हैं और इस कार ने हमारे कुछ प्राइम मिनिस्टर की सवारी बनकर भी उनको सर्व करा है। और hindustan ambassador की प्रोडक्शन 1957 में स्टार्ट हुई और ये india की सबसे ज्यादा प्रोडक्शन में रहने वाली कार थी जो पूरे 57 इयर्स तक रही। और आज भी कुछ ambassador को आप इंडियन रोड्स पर देख सकते हो। और ये india की फर्स्ट कार थी जिसमें मोनोकोक चैसी का इस्तेमाल हुआ था और ये पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन ऑप्शन के साथ आती थी। और इन सब चीजों की वजह से ambassador india की लेजेंडरी कार लिस्ट में जरूर आएगी। और कुछ इसकी रेंडर इमेजेस सामने आई हैं इंटरनेट पर, जिससे ambassador ईवी का फिर से india में आने के चांसेस हो जाते हैं। तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि ambassador ईवी india में आएगी क्या नहीं।